हर साल आप लोग देखते होंगे कि 14 नवंबर को बाल दिवस मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है? क्योंकि आप सभी जानते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू के जन्मदिन को बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। 14 नवंबर अठारह सौ नवासी में उत्तर प्रदेश राज्य के इलाहाबाद में हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म हुआ था। और बच्चे इन्हें आप देखेंगे प्यार से चाचा नेहरू के नाम से भी जानते थे। तो आज हम लोग पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में एक सामान्य चर्चा करेंगे और इनके विचार भी हम लोग देखेंगे कि राष्ट्रवाद पर इनका विचार क्या था, संप्रदायवाद पर इनका विचार क्या था, दृष्टिकोण क्या था, धर्मनिरपेक्षता हो, समाजवाद हो, नियोजन संबंधी दृष्टिकोण इनका क्या था, इन सब पर हम लोग बात करेंगे। और पंडित जवाहरलाल नेहरू से जुड़ी हुई कुछ विवाद भी रहते हैं, तो उन विवादों पर भी हम लोग बात कर लेंगे, एक ओवरव्यू ले लेंगे। लेकिन आप लोगों को बता दूँ कि यहाँ जो हम लोग बातें करेंगे वो स्पेशल बुक्स है, हकीकत में जो इतिहास है उसके संदर्भ में ही हम लोग बात करेंगे। देखिए, आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में एक नई यूनिवर्सिटी खुली हुई है, फेसबुक और व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी, और उसके लिए आपके पास कोई डिग्री होनी ज़रूरी नहीं है, कोई भी उसका छात्र बन सकता है और वहाँ से इतिहास पढ़ सकता है। तो मुझे लगता है कि उस पर उनके अपने तर्क रहते हैं, उनकी अपनी सोच रहती है, उसको हम लोग छोड़ देंगे यहाँ। और जो हमारे विद्वानों ने, इतिहासकारों ने पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में बताया, उसी पर हम लोग बात करेंगे। और कुछ पिक्चर्स देख लीजिए आप लोग, और आप देखिए कि ये सिगरेट पीते हुए पंडित जवाहरलाल नेहरू को दिखाया गया, इसको लेकर भी आलोचना की जाती है। और एक आप लोग पिक्चर देख रहे होंगे और इन्हें आप लोग जानते होंगे, एडविना माउंटबेटन है नेहरू जी के साथ। इसको लेकर बात देखिए, इनका विवाद काफ़ी चलता रहता है। और ये हकीकत है कि नेहरू एडविना माउंटबेटन से प्यार करते थे, एक दूसरे से ये दोनों प्यार करते थे। लेकिन आप सभी जानते हैं कि ये भारत है और भारत में आप देखिए उसकी जब भी राजनीति होती है और इतने निचले स्तर पर भी चली जाती है कि उसके परिवार को, उसकी अपनी लाइफ को उसमें समेटने लगते हैं, उसमें जोड़ने लगते हैं। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि पंडित जवाहरलाल नेहरू भी एक इंसान थे तो मुझे नहीं लगता है कि उन, वो अपनी जगह ठीक थे और जो उनके बारे में गलत सोचते हैं वो भी अपनी जगह ठीक है, समझिए आप लोग। और इसको स्वीकारा भी, और आप देखेंगे कई इतिहासकारों ने इसको सही भी है एक। और जम्मू कश्मीर की समस्या आप लोग देखिए, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उठाना भी पंडित जवाहरलाल नेहरू की एक गलती मानी जाती है। और मैं भी मानता हूं कि वो एक इंसान थे तो उनसे भी गलतियां हुई होगी और होती रहती है। देखिए, तो उस समय शायद हो सकता है कि उस तरह की परिस्थितियां बनी हुई थी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू को ये फैसला लेना पड़ा। एक उन्नीस सौ बासठ में जो भारत और चाइना के बीच युद्ध हुआ था, उसके लिए भी आप देखते हैं कि पंडित जवाहरलाल नेहरू को जिम्मेदार ठहराते हैं। और उस समय आप देखते हैं कि देश आज़ाद होने के बाद हजारों समस्याएं खड़ी हुई थी और उन समस्याओं का समाधान करना बड़ा मुश्किल था। एक आप लोग सोच कर देखिए, अगर सरदार वल्लभ भाई पटेल देश के पहले होम मिनिस्टर ना बनते, गृह मंत्री ना बनते, तो इतनी सारी देसी रियासतें थी, हो सकता था कि वो सभी भारत में शामिल ना होती। तो देश को एक रखने में सरदार वल्लभ भाई पटेल का सबसे ज्यादा योगदान माना जाता है। तो अपनी अपनी जगह सबका योगदान है देश को आज़ाद कराने में, देश को इस दिशा में पहुंचाने में। और अभी तक जितने भी प्रधानमंत्री हुए हैं उनका भी अपना अपना योगदान सबका रहा है, किसी के भी योगदान को आप लोग नकार नहीं सकते हैं। और अगर आज़ादी के समय की आपको देश की सुंदरता को देखना है, राजनीति की सुंदरता को देखना है, तो नेहरू के मंत्रिमंडल को देखिए। पंडित जवाहरलाल नेहरू की मंत्रिमंडल में भीमराव अंबेडकर साहब थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, श्यामा प्रसाद मुखर्जी भी थे। और आप देखिए इन सब की अपनी विचारधारा अलग थी, लेकिन फिर भी शामिल किया गया, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि कानून के क्षेत्र में भीमराव अंबेडकर से अच्छा कोई और व्यक्ति हो ही नहीं सकता था। देश को एक करने में, देसी रियासतों को मिलाने के लिए जो रणनीति सरदार वल्लभ भाई पटेल के पास थी वो शायद किसी और के पास हो ही नहीं सकती थी। तो ये सब अपनी अपनी कहानी रहती है। और इनके बारे में अगर हम लोग पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में पहले एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। इलाहाबाद में, उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में इनका जन्म होता है और उत्तर प्रदेश आज भी आप देखते हैं कि राजनीति की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। लखनऊ इसकी राजधानी है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सबसे ज़्यादा राज्यों से सीमा लगती है इसकी। और आप लोगों को बता दूं कि अभी वर्तमान में 403 सीटें हैं विधानसभा में, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं और अधिकतर प्रधानमंत्री आपके उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं अभी तक। और आप देखेंगे ऐसा कहा जाता है, कई राजनीतिक ऐसा मानते हैं कि जो दिल्ली की सत्ता है ना, इसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है, ठीक है। और पंडित जवाहरलाल नेहरू इनका पूरा नाम था, चाचा नेहरू, पंडित नेहरू के नाम से भी लोग इन्हें प्यार से बुलाते थे। एक लेखक थे, बैरिस्टर थे, कानून वकील थे और एक राजनेता थे, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आप लोग ये भी देखेंगे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अगर हम लोग बात करते हैं तो सबसे पुराना राजनीतिक दल है अभी भी। और कब 28 दिसंबर 1885 में इसकी स्थापना हुई थी। पहले ये देश की आज़ादी के लिए एक संगठन था और इसके पहले अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, डब्ल्यू सी बनर्जी, और इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम को माना जाता है। फिर आप देखेंगे कि ये लंदन में पढ़ाई भी किए हुए हैं, तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। इनकी शिक्षा ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज से इन्होंने पढ़ाई की हुई थी और हिंदू धर्म कश्मीरी पंडित थे, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आप सभी जानते हैं कि भारत रत्न भी 1955 में दिया गया था, जो हमारे देश का सर्वोच्च पुरस्कार है ना, उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुआ था और 1955 में इन्हें दिया गया था, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और पंडित जवाहरलाल नेहरू देश आते हैं, आप देखते हैं 1912 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हो जाते हैं और 1947 में पहली बार प्रधानमंत्री बनते हैं और 1964 में मृत्यु तक ये अपने, जब तक इनकी मौत नहीं हो जाती है तब तक पद पर रहते हैं। और 27 मई 1964 को इनकी डेथ हो गई थी, आप सभी जानते होंगे, तो ये भी याद रखिएगा। और इनके अगर हम लोग परिवार की बात करें तो एक बार आप लोग परिवार को देख लीजिए। इनके माता पिता आप देखिए, मोतीलाल नेहरू, स्वरूप रानी नेहरू और पंडित जवाहरलाल नेहरू की शादी कमला नेहरू से होती है। इनकी बेटी का नाम इंदिरा गांधी था। इंदिरा गांधी की शादी फिरोज गांधी से होती है। इंदिरा गांधी और फिरोज गांधी के दो बेटे राजीव गांधी और संजय गांधी। राजीव गांधी की शादी सोनिया गांधी से होती है और संजय गांधी की शादी मेनका गांधी से होती है। और राजीव गांधी सोनिया गांधी के दो बच्चे, एक राहुल गांधी आज आप लोग देखते हैं और प्रियंका गांधी इन्हीं के बेटे हैं। और संजय और मेनका के गांधी के बेटा वरुण गांधी। और आप सभी जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं मेनका गांधी और वरुण गांधी, और राहुल गांधी सोनिया गांधी कांग्रेस के नेता हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए।
तो ये भी मालूम होगा भी, और क्या होगा, मालूम होगा भी। और 555 सिगरेट ब्रांड था एक, इसके बड़े शौकीन थे ये, ऐसा कई देखिए विद्वानों ने ये स्वीकार किया है, इसमें कोई दोहराई नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और आप देखेंगे कि एक और पिक्चर आप लोगों ने देखी होगी, ये आप लोग दिखाई दे रही होगी, एडविना माउंटबेटन। तो इनकी कहानी की बात करें तो कहते हैं ऐसा, क्या कहते हैं कि एक आप देखें विद्वान थे हमारे इतिहास का थे शाहिद हमीद, जो सलमान रुश्दी के चाचा, 31 मार्च 1947 को इन्होंने अपनी डायरी में लिखा है कि माउंटबेटन दंपत्ति के भारत पहुंचने के 10 दिन के अंदर ही, यानी कि 10 दिन के भीतर ही एडविना और नेहरू की नज़दीकियां शुरू हो गई थी, एक दूसरे के नज़दीक आना शुरू हो गया था। और रेड क्रॉस की एक समारोह में खींची गई तस्वीर में साफ कैद हुआ कि कि किस तरह एडविना नेहरू को प्यार से निहार रही थी। और कहते हैं कि इनकी जो बेटी, किसकी, माउंट बेटन, यानी कि आप देखिए एडविना माउंट बेटन की बेटी क्या कहती है, उनकी 17 साल की बेटी पामेला हिक्स ने भी कहा है, इसे स्वीकारा है। और उन्होंने बीबीसी से बात करते हुए पामेला ने कहा था कि मेरी इन माँ, यानी कि इनकी माँ और पंडित जी, पंडित जी एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे और एक दूसरे को पसंद करते थे। तो ये हकीकत है, आप देखिए, और अपनी लाइफ है उनकी ये सब, ठीक है। चलिए अब हम लोग इनके विचारों के बारे में बात करते हैं। और अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे होंगे, स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे होंगे, तो ये विचार जरूर आप लोगों के लिए मायने रखेंगे। बाकी का छोड़िए, आप लोग अपनी ज़िंदगी थी उनकी, वो अपना करते रहे। तो राष्ट्रवाद के बारे में अगर हम लोग इनके विचार देखें तो जवाहरलाल नेहरू आधुनिक भारत के सर्वा-, सर्वाधिक प्रभावशाली व्यक्तियों में से एक थे। और नेहरू ने भारत की सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक चिंतन प्रक्रिया और कार्यक्रमों को गहरे रूप में प्रभावित किया। और गहन राष्ट्रवाद नेहरू के उस वैचारिक दृष्टिकोण का अभिन्न अंग था जो राष्ट्रीय आंदोलन के मंथन से उत्पन्न हुआ था। और प्रखर अंतर्राष्ट्रीयवादी होने के बावजूद नेहरू की मान्यता थी कि राष्ट्रवाद और अंतर्राष्ट्रवाद की धाराएं परस्पर सौहार्दपूर्ण ढंग से मिश्रित हैं। और नेहरू की इस मान्यता के पृष्ठ में स्वतंत्रता संघर्ष में भागीदार जनता की इच्छाओं का उत्प्रेरण भी मौजूद था। और नेहरू की बात माने तो इनके अनुसार प्रत्येक राष्ट्र में राष्ट्रवाद का विशिष्ट स्थान है और उसे प्रसार मिलना चाहिए, किंतु इसे आक्रामक और अंतर्राष्ट्रीय विकास में बाधक नहीं बनने देना चाहिए। राष्ट्रवाद की भावना राष्ट्रीय उन्नति के लिए अनिवार्य है, क्योंकि यह नागरिकों में एकता, उत्साह और सहयोगी प्रवृत्ति को जन्म देती है। लेकिन राष्ट्रवाद की कुछ सीमाएं होना जरूरी है। नेहरू द्वारा धार्मिक और कट्टर राष्ट्रवाद को नकारा गया और नेहरू के अनुसार संकीर्ण और मतांध राष्ट्रवाद एक अभिशाप है। और उन्होंने आक्रामक राष्ट्रवाद की कड़ी आलोचना भी की थी, क्योंकि यह विध्वंसात्मक और पड़ोसी देशों के दिमाग में भय और संदेह पैदा करने वाला होता है। और नेहरू द्वारा इसे राष्ट्रवाद को, ऐसे राष्ट्रवाद को अस्वीकृत किया गया जो विस्तारवाद को प्रोत्साहित करता है। और उनके अनुसार राष्ट्रवाद की प्रकृति उदार, सीमित और संतुलित होनी चाहिए। इन्होंने अपनी आत्मकथा में भारत राष्ट्रवाद पर अपने विचार प्रकट करते हुए नेहरू ने लिखा है कि राष्ट्रवाद एक विरोधाभास है जो अन्य राष्ट्रीय समूहों के विरुद्ध घृणा, क्रोध पर पोषित और पल्लवित होता है। 1921 के दौरान भारत में यह घृणा और क्रोध अंग्रेजों के विरुद्ध व्याप्त था, किंतु अन्य राष्ट्रों के प्रति यह असाधारण न के बराबर था। और नेहरू ने भारतीय राष्ट्रवाद को यूरोप के फांसीवादी राष्ट्रवाद से पूर्णतः पृथक रूप से व्याख्यायित किया और उनके अनुसार भारतीय राष्ट्रवाद स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए एक ऐतिहासिक लहर के रूप में जन्मा था और जबकि फांसीवाद प्रतिक्रिया का अंतिम आश्रय था। और नेहरू के मतानुसार भारतीय राष्ट्रवाद अपने आरंभ से ही एक व्यापक बुद्धिवाद की सार्वभौमिक मान्यताओं में मौजूद थी। तो ये तो नेहरू का रहा राष्ट्रवाद के प्रति विचार, उनका दृष्टिकोण। सबका आप देखिए अपना अपना विचार होता है। अब बात आती है साम संप्रदायवाद और धर्मनिरपेक्षता के बारे में। तो आप देखेंगे कि जवाहरलाल नेहरू जवाहरलाल नेहरू भारतीय पुनर्जागरण की संतान थे और अपने स्वभाव, अध्ययन एवं अभिधारणाओं के कारण वे रूढ़िवादी, संप्रदायवाद और कट्टरवाद के विरोधी थे। और आप सभी जानते हैं कि विदेशों में पढ़े लिखे थे, तो आप देखिए वैज्ञानिक उनका दृष्टिकोण होना स्वाभाविक सी बात थी। संप्रदाय के बारे में उनके विचार अभिनव और शिक्षा पर थे और विशेषता वर्तमान में परिप्रेक्ष्य में जब संकुचित धार्मिक मतों, अविवेकपूर्ण प्रतिमानों और विखंडनवादी प्रवृत्तियों द्वारा राष्ट्रत्व को खतरा पैदा किया जा रहा है। नेहरू भारत के प्रथम नेता थे जिन्होंने संप्रदायवाद के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक आयामों, उसकी प्रवृत्ति, लक्षणों और कारणों को ठीक प्रकार से समझा। अपने राजनीतिक जीवन के शुरुआती वर्षों में ही नेहरू संप्रदाय के विरोध संप्रदाय के विरोधी थे, किंतु उस समय भी ये विरोध सांप्रदायिक दंगों, धार्मिक असहिष्णुता और कट्टरवाद की समान आलोचना से अधिक नहीं था। और उस समय नेहरू द्वारा सांप्रदायिकता का निदान भी परंपरागत हिंदू मुस्लिम भाई भाई के राष्ट्रवादी उपागम तथा स्वराज प्राप्ति हेतु हिंदू मुस्लिम एकता की अपील में सीमित समझा गया। और 1928 के दौरान की गई नेहरू की राजनीतिक यात्राओं और विभिन्न युवा विद्यार्थी सम्मेलनों में दिए गए भाषणों में सांप्रदायिकता को मुख्य निशाना बनाया गया। और नेहरू आप देखेंगे तथा अन्य राष्ट्रवादियों द्वारा स्थापित स्वतंत्र भारत लीग में भी किसी भी सांप्रदायिकवादी या सांप्रदायिक संगठन से जुड़े व्यक्ति को सदस्यता प्रदान करने का निषेध किया गया था, मनाही की गई थी। और नेहरू द्वारा भी महात्मा गांधी की भांति धर्म की नैतिक नैतिक और अनिवार्यता को व्यवहारिक आवश्यकता के रूप में स्वीकार किया गया। और नेहरू भी नेहरू की नेहरू की भारत के बारे में समझ तथा ऐतिहासिक ज्ञान ने उन्हें भारतीय सभ्यता के उन विशिष्ट लक्षणों से परिचित कराया जो भारत को एक पृथक पहचान और मजबूती प्रदान करते हैं। और नेहरू की अगर हम लोग बात माने तो इन्होंने भारतीय सभ्यता के विभिन्न लक्षणों में विविधता में मौलिकता, एकता की उपस्थिति और विभिन्न प्रभावों को ग्रहण करने, आत्मसात करने और संश्लेषित करने की क्षमता शामिल है। और नेहरू का विचार था कि भारत भविष्य में इन विशेषताओं के माध्यम से ही अपनी शक्ति प्राप्त करेगा, जो अनु अनुदारवाद, संकीर्णतावाद की प्रवृत्तियों को भी कम करने में सहायक होगी। नेहरू के दृष्टिकोण में लोकतंत्र, समाजवाद और धर्मनिरपेक्षवाद आपस में घनिष्ठ रूप से जुड़े हुए थे और एक संयुक्त रूप से एक ऐसे मजबूत भारत की नींव रखेंगे जो मानव की महत्ता और उनके व्यक्तित्व के संपूर्ण विकास पर आधारित हो और जिसमें गरीबों और दलितों के जीवन स्तर में सुधार दिखाई दे। और इसका प्रभाव आपको संविधान पढ़ेंगे तो संविधान में भी दिखाई देगा। आप देखते हैं कि हमारा देश धर्मनिरपेक्ष है, किसी भी धर्म को हमारा देश बढ़ावा नहीं देता, हमारा संविधान बढ़ावा नहीं देता है, समानता की बात करता है। और नेहरू ने सहिष्णुता और संश्लेषण की परंपरा में से समकालीन धर्म धर्मनिरपेक्षता के राजनीतिक प्रतिमानों प्रतिमानों को प्राप्त किया है। और यही वे परंपराएं थी जिनके कारण हजारों वर्षों से भारतीय सभ्यता अनेक उतार चढ़ाव, सैनिक, आर्थिक, सामाजिक के बावजूद अपना अस्तित्व बनाए रखने में सफल रही है। और नेहरू ने लिखा था कि हम धर्मनिरपेक्ष भारत के बारे में बात करते हैं, क्या इसका तात्पर्य ऐसे राज्य से है जो सभी प्रकार के मतों को समान अवसर और सम्मान देता है, जो एक राज्य के रूप में खुद को किसी भी धर्म विश्वास से संबंध नहीं रखता है और इस प्रकार यह एक राज्य धर्म बन जाता है। भारत में धार्मिक सहिष्णुता का लंबा इतिहास रहा है। यह धर्मनिरपेक्ष राज्य का एकमात्र पहलू है। भारत जैसे बहुधर्मी देश में धर्मनिरपेक्षता के अभाव में वास्तविक राष्ट्रवाद का निर्माण करना दुष्कर है। कोई भी संकीर्ण सोच जनसंख्या का अनिवार्य रूप से विभाजन करती है और उस स्थिति में राष्ट्रवाद भी अपनी सीमित अर्थों में सामने आता है। या आप देखिए हिंदू देखने को मिलेंगे, इस्लाम यानी कि मुस्लिम देखने को मिलेंगे, बुद्ध, ईसाई, जैन, आप देखेंगे बहुत धर्मों को मानने वाले मिलेंगे, बहुत सारी जातियों में, समुदाय में बटे हुए हैं, विभिन्न भाषाएं बोलने वाले आप लोगों को देश में देखने को मिल जाएंगे। नेहरू का दृष्टिकोण पश्चिम पश्चिमी एवं आधुनिक था और साथ ही वे भारतीय परिस्थितियों की जटिलताओं को भी समझते थे और वे एक अज्ञेयवादी थे जिन्होंने धर्म को मात्र एक सांस्कृतिक प्रेरणा और विरासत के रूप में स्वीकार किया और वे संगठित धर्म के विरोधी थे और उनके अनुसार कोई भी संगठित धर्म निर, निरपवाद रूप से एक निहित स्वार्थ बन जाता है और जो अनिवार्यता, प्रगति और परिवर्तन विरोधी प्रतिक्रियावादी शक्ति के रूप में परिवर्तित हो जाता है। और नेहरू ने धर्म के राजनीतिकरण का तिरस्कार किया और नेहरू ने संप्रदायवाद के प्रभाव को सबसे अधिक उस जनसमूह पर माना जिसके ना तो अपने कोई निहित स्वार्थ थे और ना ही जिसका ब्रिटिश साम्राज्यवाद से कोई लेन देन था। और नेहरू का विश्वास था कि सांप्रदायिकता एक मध्यवर्गीय प्रपंच है और जब तक मध्यवर्गीय तत्वों का राजनीति पर प्रभाव कायम है तब तक कोई भी व्यक्ति पूर्ण रूपेण सांप्रदायिकता से दूर नहीं जा सकता है। और नेहरू द्वारा सांप्रदायिकता की आर्थिक पृष्ठभूमि को पहचाना गया और किंतु उनका मानना था कि इसका कारण राजनीतिक अधिक है। और आप देखिए कि राजनीतिक फायदे के लिए ही आप देखिए सब कुछ किया गया है। देश का बंटवारा देख लीजिएगा, जिन्ना का अपना स्वार्थ था, आप सभी जानते हैं। आज भी आप देखते हैं कि धर्म का जो सहारा लिया जाता है राजनीति में, उनका धर्म से आप देखिए धार्मिक मुद्दा सामाजिक मुद्दा से ज़्यादा कहीं वो राजनीतिक मुद्दा होता है, वोट बैंक के लिए किया जाता है। और उन्होंने स्पष्ट किया कि धार्मिक की धार्मिक शत्रुता या विरोध द्वारा सांप्रदायिकता के प्रसार में बहुत ही अल्प भूमिका निभाई गई है। और वर्तमान सांप्रदायिक प्रश्न धार्मिक नहीं है और यद्यपि कभी-कभी यह धार्मिक भावनाओं का शोषण अवश्य करता है जो संकटकारी है। नेहरू के अनुसार धर्मनिरपेक्ष राज्य का अर्थ यह नहीं है कि लोग अपने अपने धर्मों का त्याग कर दें, बल्कि इसका अर्थ यह है कि राज्य सभी धर्मों की सुरक्षा करे, किंतु दूसरे की कीमत पर किसी भी धर्म का पक्ष पक्ष पोषण ना करे और ना किसी धर्म को राजधर्म के रूप में स्वीकार करे। और इसी भावना को महत्व देते हुए भारतीय संविधान में सभी धर्मों को संवैधानिक सुरक्षा प्रदान की गई है। आप अपना धर्म मानिए, वो अपना धर्म माने, कोई सरकार किसी का पक्ष नहीं लेगी, किसी को राष्ट्र धर्म घोषित नहीं करेगी। और स्वतंत्र भारत में संप्रदायवाद के अंत के लिए प्रतिबद्ध नेहरू द्वारा अनंत सैनम अयंगर के माध्यम से संसद में एक संकल्प पारित कराया था। और इसमें नेहरू सांप्रदायिकता को किसी भी बाह्य आक्रमण से अधिक खतरनाक मानते थे और बाह्य आक्रमण के विरुद्ध कोई भी पूरी प्रतिबद्धता के साथ लड़ सकता है, किंतु अन्य आक्रमण सांप्रदायिकता अधिक बुरा है और क्योंकि हमें अपने पूर्ण महत्व और खतरे से अनभिज्ञ रखकर हमारे मस्तिष्क को क्रमिक रूप से अपने शिकंजे में ले लेता है। आप देखिए अंग्रेजों से हम लोग जीत गए, लेकिन सांप्रदायिकता के आगे हम लोग हार गए और इसलिए आप देखते हैं कि भारत पाकिस्तान का बंटवारा हो गया। और आप देखेंगे नेहरू द्वारा विज्ञान और तकनीक के प्रचार प्रसार पर बल दिया गया ताकि बुद्धिवादी और धर्मनिरपेक्ष सह साहित्यियाँ मजबूत प्राप्त मजबूती प्राप्त कर सके। और उन्होंने भाखड़ा नांगल जैसे बांधों को आधुनिक मंदिर, मकबरा या विश्वविद्यालय की संज्ञा दी। उन्होंने धर्मनिरपेक्ष निरपेक्षता को एक आदर्श के रूप में सामने रखा और समाज में वो उसके प्रचार प्रसार हेतु गंभीरता से कार्य भी किया। और नेहरू द्वारा अपने जीवन के अंतिम चरण में अनेक सांप्रदायिक दंगों की श्रृंखला देखी गई, जो 1961 से 1964 के मध्य उत्तरी भारत और उत्तर पूर्वी भारत के शहरों व कस्बों में व्याप्त थी। उन्नीस सौ बासठ में जबलपुर दंगों ने नेहरू को पूरी तरह झकझोर दिया और उन्होंने राष्ट्रीय एकता परिषद का गठन किया। नेहरू बहुसंख्यक से अल्पसंख्यकों के प्रति उदारपूर्ण व्यवहार की आशा करते थे और वे सांप्रदायिकता की उत्पत्ति और विकास एवं बांटो और शासन करो की ब्रिटिश नीति के मध्य घनिष्ठ संबंध की स्पष्ट समझ रखते थे, लेकिन वे इस प्रचलित और सरलीकृत मत को स्वीकार नहीं करते थे और सांप्रदायिकता मूल रूप से ब्रिटिश नीतियों की उपज है। उनके अनुसार सांप्रदायिकता के उदय का कारण भारतीय समाज में मौजूद कुछ निश्चित परिस्थितियों में निहित था और उपनिवेशवादी शासन द्वारा सांप्रदायिकता को विभिन्न तरीकों से मात्र इसलिए प्रोत्साहित किया गया क्योंकि यह उनके उसके औपनिवेशिक प्रभुत्व की अनेक जरूरतें पूरी करती थी। और आज भी आप देखें नेताओं की ज़रूरतें, नेताओं की वोट बैंक की ज़रूरतें पूरी होती हैं, इसलिए वो बढ़ावा देते हैं। और संप्रदायवाद से उन धार्मिक संप्रदायों को भी कोई लाभ नहीं पहुंचा जिनके हितों का नुकसान पहुंचाने या बढ़ाने का यह दावा करता था। आज भी आप लोग जो भी धर्म धर्म की बात करता हो और उसके पक्ष में बड़ी बड़ी बातें फेंकते रहता हो, उस धर्म का हाल देख लीजिए, उस व्यक्ति का हाल देख लीजिए, या कोई जाति की बात करता रहता हो तो उसका हाल देख लीजिए, उस जाति का हाल देख लीजिए। उसका तो आप देखिए विकास हो गया, उद्धार हो गया, प्रगति हो गई, लेकिन वो जाति धर्म उसी उसी स्थिति में पड़ा हुआ है। उसके बच्चों को देख लीजिए, उस धर्म उस जाति के बच्चों को देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। और नेहरू ने सांप्रदायिकता को अपने समय की सबसे खतरनाक प्रवृत्ति के रूप में चिन्हित किया और जिसके साथ सभी मोच मोचों पर लड़ा जाना चाहिए। और नेहरू द्वारा सार्वजनिक भाषणों, रेडियो प्रसारणों, संसदीय वक्तव्यों, निजी पत्रों, मुख्यमंत्रियों को प्रेषित पत्रों के माध्यम से सांप्रदायिकता के विरुद्ध व्यापक सार्वजनिक और निजी अभियान चलाए गए। और धर्मनिरपेक्षता के प्रति नेहरू की प्रतिबद्धता संपूर्ण, व्यापक और शर्त रहित थी। और स्वतंत्रता के पश्चात सर्वाधिक असहज परिस्थितियों में एक धर्मनिरपेक्ष संविधान का निर्माण और धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र और समाज की नींव स्थापना और नेहरू के प्रयासों से ही संभव हो सकी। आप देखिए कि जब हिंदू महिलाओं के लिए समान अधिकारों की बात हुई तो आप देखिए उन्होंने अपनी कुर्सी की भी चिंता नहीं की और चुनाव होना था, फिर भी आप देखिए कि भीमराव अंबेडकर पीछे हट गए थे, लेकिन वो बराबर बने रहे वहाँ। ठीक है, तो ये भी बात है।
और एक आती है समाजवाद पर उनका क्या विचार था, ये भी आप देख लीजिए। तो स्वतंत्रता प्राप्ति के से पहले ही नेहरू पर समाजवादी विचारधारा का प्रभाव पड़ चुका था और 1917 की रूसी क्रांति ने नेहरू को गहरे रूप में प्रभावित किया। और नेहरू का लक्ष्य भारत के लोगों के लिए राजनीतिक स्वतंत्रता के साथ साथ सामाजिक और आर्थिक स्वतंत्रता प्राप्त करना था। 1936 में नेहरू ने लिखा कि मैं इस बात से आश्वस्त हूँ कि विश्व की और भारत की समस्याओं का अंतिम समाजवाद समाधान समाजवाद में निहित है और मैं शब्द का प्रयोग एक अस्पष्ट मानवतावादी उपाय के बजाय आर्थिक और वैज्ञानिक अर्थों में करता हूँ। और समाजवाद मात्र एक आर्थिक सिद्धांत ही नहीं बल्कि एक जीवन दर्शन भी है और अपने इस अपने इसी स्वरूप में मुझे प्रेरित करता है। और उनके अनुसार विश्व स्तर पर समाजवाद के विस्तार के पश्चात ही वास्तविक विश्व शांति और व्यवस्था कायम हो सकती है। नेहरू द्वारा मार्क्सवाद से भिन्न प्रकार का लोकतांत्रिक समाजवाद की स्वीकार किया गया और लोकतांत्रिक समाजवाद और लोकतंत्र का एक तार्किक और वैज्ञानिक उपागम है जो नियोजित कार्यक्रमों के द्वारा आय के समान वितरण पर बल देता है। और तत्कालीन भारत में पूंजीवाद की गहरी जड़ों के कारण नेहरू द्वारा आमूलचूल परिवर्तन को कठिन और हानिकारक माना गया। नेहरू का विचार था कि पूंजीवाद और राज्य स्वामित्व के मध्य समझौता करना देश के लिए अधिक हितकर होगा। और उनकी आर्थिक विचारधारा इस तथ्य पर भी आधारित थी कि भारतीय अर्थव्यवस्था की सतत उन्नति इसे दो क्षेत्रों में सार्वजनिक और निजी में बांटकर ही संभव है और ये क्षेत्र स्थायी और सहन वृद्धि के लिए मिलकर कार्य करेंगे। और नेहरू के अनुसार समाजवाद राष्ट्रहित में पूंजी का नियंत्रण था, ना कि निजी उद्यमों पर लादा गया प्राधिकार। और आप देखेंगे कि अधिनायकवाद की बजाय सामाजिक नियंत्रण में विश्वास रखने वाले नेहरू द्वारा सभी प्रकार के विशेष अधिकारों को और विशेष अधिकारों और सुविधाओं का तिरस्कार किया गया। उन्होंने प्राधिकारवाद से नीचे आकर व्यक्तिगत स्वतंत्रता पर बल दिया। नेहरू का वैज्ञानिक और व्यवहारिक समाजवाद जो व्यक्तियों को अपेक्षित आज़ादी और अनुशासन प्रदान कर करके प्राप्त हो सकता था, सैद्धांतिक एवं आदर्शवादी प्रकार के निरंकुश समाजवाद से भिन्न था। यह एक ऐसे आदर्शवाद समाज की कल्पना संकल्पना थी जो भावनात्मक रूप से भारतीय दृष्टिकोणात्मक दृष्टिकोणात्मक रूप से धर्मनिरपेक्ष तथा कार्यात्मक रूप से लोकतांत्रिक हो। और नेहरू की बात कहें तो नेहरू के मतानुसार उत्पादन ही संपदा है और जिसे व्यापक श्रम शक्ति द्वारा प्रचुरता में प्राप्त किया जा सकता है, किंतु इसके लिए श्रम की महत्ता को हर प्रकार से प्रोत्साहन मिलना चाहिए। और उन्होंने प्रबंधन कुशलता और तकनीकी प्रशिक्षण हेतु शिक्षा के विस्तार पर बल दिया ताकि औद्योगिक विकास की गति को तेज किया जा सके। फिर आप देखेंगे नियोजन संबंधी दृष्टिकोण इनका देख लीजिए।
और आप लोग इतना क्लियर है कि आज के अगर नेता उस समय होते तो देश आज इस स्थिति में कभी ना पहुंच पाता, क्योंकि आप देखिए हजारों समस्याएं, केवल आप देखिए एक अंग्रेजों से लड़ना, आज़ादी पा लेना ही समस्या नहीं थी, उसके बाद भी आप देखिए कि हजारों समस्याएं खड़ी हुई थी। तो स्वतंत्रता संग्राम के दौरान ही नेहरू ने आ, नेहरू में आर्थिक नियोजन की चेतना का निर्माण हो चुका था और जिसने उन्हें कांग्रेस का को उग्र सुधारवाद की दिशा ले जाने की प्रेरणा दी। और 1930 के दशक के अंतिम वर्षों में वे इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि भारत में पूंजीवाद, पूंजीवादी व्यवस्था को पूर्णतः समाप्त करना ना तो संभव था और ना ही अनिवार्य है। नेहरू चाहते थे कि पूंजीवादी व्यवस्था में समाजवाद के कुछ मूल सिद्धांतों को अपनाकर क्रमिक समाजवाद दोनों को समायोजित करने की प्रक्रिया पूर्ण कर सके। और स्वतंत्रता प्राप्ति से काफ़ी समय पूर्व ही नेहरू ने अनुभव कर लिया था कि उन्नतशील आधुनिक जीवन के लिए आर्थिक पुनर्संरचना एक पूर्व शर्त है जो मात्र संगठित नियोजन द्वारा ही पूरी की जा सकती है। सामाजिक एवं आर्थिक पुनर्निर्माण हेतु नियोजन का आग्रह नेहरू के विचारों का मूलभूत तथ्य बन गया था और वे नियोजन के माध्यम से ही की गई पूर्व सोवियत संघ की आर्थिक प्रगति से ही अत्यधिक प्रभावित थे। और 1935 के अधिनियम के अंतर्गत हुए निर्वाचन के उपरांत कांग्रेस ने कई राज्यों में प्रशासन का कार्यभार संभाला और जिसने नेहरू के आर्थिक नियोजन के विचार को नवीन आयाम प्राप्त हुए। और 1938 में नेहरू कांग्रेस द्वारा स्थापित राष्ट्रीय योजना समिति के अध्यक्ष बने और इस दायित्व को पूरी गंभीरता और उत्साह से निभाते हुए नेहरू द्वारा एक व्यापक आधार वाली समिति गठित की गई और वैज्ञानिक वैज्ञानिकों की सेवाओं को भी सूचीबद्ध किया गया। किंतु द्वितीय विश्व युद्ध भड़कने नेहरू के जेल जाने चले जाने के कारण यह कार्य अधूरा रह गया, क्योंकि उन्नीस सौ उनतालीस से आप देखते हैं कि दूसरा विश्व युद्ध शुरू हो गया था। नेहरू के लिए नियोजन समाजवादी अर्थव्यवस्था का लोकतांत्रिक संरचना में अनिवार्य मिश्रण था और वे समाजवादी पहलू पर अत्यधिक बल देकर समाज के किसी भी वर्ग को भयभीत नहीं करना चाहते थे। और इसी कारण नियोजन का लक्ष्य तय करते समय थोड़ी सी अस्पष्टता और अनिश्चितता मौजूद रह, रही थी और उनके अनुसार कांग्रेस का आदर्श भारत में एक स्वतंत्र और लोकतांत्रिक राज्य स्थापित करना है और ऐसे स्वतंत्र लोकतांत्रिक राज्यों में एक आत्मनिर्भर समाज शामिल है और जिसमें सभी सदस्यों को आत्मनिर्भर अभिव्यक्ति और आत्मसंतुष्टि के समान अवसर उपलब्ध हैं और ऐसे समाज में सभी लोगों को पर्याप्त न्यूनतम सभ्य जीवन स्तर की गारंटी हासिल है ताकि वे समान अवसरों की उपलब्धियों को यथार्थविक बना सकें। यही हमारी योजना की पृष्ठभूमि या आधारशिला होनी चाहिए। और फिर आप देखेंगे नेहरू की नियोजन की अवधारणा किसी पूर्वाग्रह या सिद्धांतिक विचार पर आधारित नहीं थी और वे किसी विचारात्मक विचारधारात्मक समझ की बजाय त्वरित परिणामों की अभिलाषा द्वारा निर्देशित थे। और उनकी इच्छा मात्र यह थी कि लोगों को स्थायी आर्थिक सामाजिक प्रगति के पथ पर लाया जाए। और उनके अनुसार मैं इस बात की परवाह नहीं करता कि कौन सा वाद लोगों को उन रा, उस रास्ते पर ले जाने में सहायता करेगा। यदि एक चीज़ असफल हो जाती है तो हमें दूसरे प्रयास करेंगे। और यही वो व्यवहारिक और लचीली सोच थी जो नेहरू को उस दृढ़ विश्वास तक ले गई जिसके अनुसार भारत के लिए मिश्रित अर्थव्यवस्था को भी ही सर्वाधिक उपयुक्त समझा गया। और नेहरू की नियोजन की अवधारणा के अंतर्गत निजी और सार्वजनिक क्षेत्र की संयुक्त भागीदारी को विकास गतिविधियों के लिए आवश्यक माना गया। और अर्थव्यवस्था के महत्वपूर्ण क्षेत्रों को राज्य के पूर्ण नियंत्रण में रखा जाना था और जबकि अन्य क्षेत्रों को निजी हाथों में, लेकिन निजी क्षेत्र को राज्य की अधीनता में कार्य करना था ताकि वे राष्ट्रीय योजना के उद्देश्यों से वितरित ना हो। और नेहरू के अनुसार निजी क्षेत्र पर नियंत्रण का विस्तार उसके लाभांशों मुनाफे तक ही सीमित नहीं होगा, बल्कि यह नियंत्रण देश की अर्थव्यवस्था के रणनीतिक बिंदुओं तक व्याप्त होगा। और राष्ट्रीय योजना के विशाल ढांचे के अंतर्गत निजी उद्यमों को विभिन्न क्षेत्रों में अपने कार्यों को संचालित करने के लिए पर्याप्त प्रोत्साहन दिया जाना था। और नेहरू के मतानुसार निजी क्षेत्र पर राज्यों के नियंत्रण को धीरे धीरे समय के साथ बढ़ाना था ताकि मिश्रित अर्थव्यवस्था खुद को परिवर्तित परिस्थितियों में ढालने की पर्याप्त क्षमता जुटा सके। और नेहरू मानते थे कि भारत के लिए किसी अन्य देश के आर्थिक प्रारूप का अनुसरण अनुसरण करना बुद्धि संगत नहीं होगा। कई लोग कह देते हैं आर्थिक नीतियां भी हम लोगों ने उधार ली हुई हैं इस देश से उस देश से, तो ऐसा कुछ नहीं था। आप देखेंगे कि जो अच्छी थी हमारे लिए हम लोगों ने उसमें शामिल कर ली। और आप देखिए कई लोग कहते हैं कि हमारा संविधान उधार का थैला कह देते हैं, कई लोग कह देते हैं कि उधार लिया हुआ है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम लोगों ने किसी भी प्रावधान को ज्यों का त्यों उठा के अपने संविधान में शामिल नहीं किया, उसे पढ़ा और जो हमारे हिसाब से अच्छा था उसी को हम लोगों ने शामिल किया, उसमें संशोधन करके शामिल किया। और आप देखेंगे कि भारत को ऐसी व्यवस्था का विकास करना चाहिए जो उसकी प्रकृति और आवश्यकताओं के अनुकूल हो और मिश्रित अर्थव्यवस्था के विचार को सबसे श्रेष्ठ समझा गया। नेहरू ने पूर्णतः आश्वस्त होकर यह भी घोषित किया कि परिवर्तन लोकतांत्रिक रूप से नियोजित समष्टिवाद की दिशा में ही निर्देशित होने चाहिए और लोकतांत्रिक समष्टिवाद के अंतर्गत निजी संपत्ति के उन्मूलन की बजाय आधारभूत और प्रमुख उद्योगों पर सार्वजनिक स्वामित्व को वरीयता दी जाएगी और विशेषतः भारत में बड़े उद्योगों को ऐसे स्वामित्व में रखा जाना आवश्यक होगा, जबकि लघु और ग्रामीण उद्योगों को सहकारी स्वामित्व में रखा जाएगा। और ऐसे लोकतांत्रिक समष्टिवाद हेतु संपर्क, संतर्क और नियंत्रण नियोजन एवं लोगों की बदलती जरूरतों के हिसाब के साथ समायोजन की आवश्यकता होगी।
और आप देखेंगे कि लेकिन भारत की वर्तमान परिस्थितियों में नियोजन एवं आर्थिक विकास के बावजूद गरीबी की समस्या का अंत नहीं किया जा सका और नियोजन के श्रेष्ठ प्रयासों के पश्चात भी समाज का एक बहुत बड़ा भाग सुनिश्चित न्यूनतम स्तर, जीवन स्तर को प्राप्त कर पाने में असमर्थ है। और निजी पूंजी की त्वरित वृद्धि और नियोजन की अनुचित राष्ट्रीय प्राथमिकता के फलस्वरूप हुई राष्ट्रीय संसाधनों के विशाल अपव्यय ने गरीब और अमीर के बीच खाई को निरंतर बढ़ाया है। हालाँकि यह नियोजन की अवधारणा नहीं है जो असफल सिद्ध हुई है, और बल्कि अधिकांश मामलों में विफलता का उत्तरदायी निकृष्ट कार्यान्वयन है, जिससे, जिसने असंतुलन विकास और एकपक्षीय वृद्धि को विस्तारित किया है। तो ये कहानी है इनके विचारों की। अब आप देखिए कई लोग कमियां निकालेंगे, कई लोग क्या करेंगे, इस पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिएगा, आप लोग पॉजिटिव ही रहा करिएगा, ठीक है। और देखिए कोई भी रहता है एक ही दृष्टि से देखता है, आप देखते हैं वो अपने हिसाब से देखता है। कांग्रेस बोले आप कांग्रेस वाले बिल्कुल एक तरह से आप देखेंगे कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की अच्छाइयाँ अच्छाइयाँ बताएंगे, बीजेपी वाले होंगे तो आप देखेंगे वो एक तरफा बुराइयाँ ही बुराइयाँ बताएंगे। तो बड़ा न्यूट्रल होकर आप लोग सोचा करिएगा, क्योंकि आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, वहाँ इस तरह की मतभेद के लिए यानी कि मनभेद के लिए जगह नहीं है। मतभेद हो अच्छी बात रहती है कि मतलब आप देखिए कि आप सरदार वल्लभ भाई पटेल की के योगदान को नकार दें या आप लोग महात्मा गांधी के योगदान को नकार दें, मुझे लगता है ये संभव भी नहीं है। सबका, हर वर्ग का अपना योगदान भारत की आज़ादी में रहा है, बेझिझक रहा है। अब आप देखिए कई लोग कहते रहते हैं कि देश के बंटवारे के लिए महात्मा गांधी को जिम्मेदार ठहराते रहते हैं, और ये हम लोग महात्मा गांधी के बारे में बात करेंगे तो विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन ये हकीकत भी है कि आप देखिए उस समय महात्मा गांधी के सामने मुझे लगता है कि कोई और रास्ता बचा भी नहीं था। आप सोच लीजिए, मैं हमेशा कहता हूँ, एक उदाहरण देता हूँ कि आप देखिए कि एक घर में मान लीजिए चार बच्चे हैं और चारों में आप देखिए लड़ाई झगड़ा होता हो, डेली होता हो, और झगड़ा यहाँ तक पहुँच जाए कि आप देखिए खून खराबे पर आ जाए, तो एक माँ बाप समझ, माँ बाप माँ बाप यही करते हैं कि सभी बच्चों को अलग कर देते हैं। तो यही आप देखिए उस समय मुझे लगता है कि सभी उस समय के जो भी लीडर थे उनके सामने यही रास्ता बचा था, क्योंकि आप देख रहे हैं जिस तरह से सांप्रदायिकता बढ़ रही थी, लोग मारे जा रहे थे, काटे जा रहे थे, तो यही समाधान था कि पाकिस्तान को अलग कर दिया जाए। अब नेहरू को प्रधानमंत्री बनाने की बात होती है तो ये भी सही बात है कि कहते हैं, ये बात बिल्कुल सही है कि नेहरू हो सकता था, कई विद्वान इस बात को मानते हैं कि दूसरी पोजीशन स्वीकार ना करते और समस्या कोई खड़ी हो जाती। और आप देखिए कि भले आप देखिए कि महात्मा गांधी की विचारधारा से सहमत नहीं रहते थे कौन, सरदार वल्लभ भाई पटेल, लेकिन उनकी बात मानते थे।
और ये बात नेहरू कौन, महात्मा गांधी भी जानते थे कि अगर हम सरदार वल्लभ भाई पटेल से कोई बात कहें तो वो बात मान जाएंगे, तो इसीलिए उन्हें गृह मंत्री बना दिया गया। और कई विद्वान ये भी कहते हैं कि नेहरू, आप देखिए कि पश्चिम में पढ़े लिखे थे, विदेशों में, तो विदेश नीति हो, प्रधानमंत्री का पद हो, वो बेहतर वहाँ अपने कर्तव्य को निभा सकते थे, काम कर सकते थे। और देश को एक कैसे किया जा सकता है, देश को एकता कैसी बनाई जाए, इसके लिए आप देखिए बहुत बेहतर काम कोई कर सकता था तो वो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, और उन्होंने बाखूबी उसे किया भी, उसका श्रेय भी उन्हें जाता है। तो ये भी बात थी। और दूसरा कहते हैं कि उनकी उम्र का पड़ाव भी था, नेहरू नए थे और देश अभी आज़ाद हुआ था, तो एक ऐसे प्रधानमंत्री बने जो लंबे समय तक उस पद पर रह सके। और आप सभी जानते हैं कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की उम्र ज़्यादा थी। तो ये सब अपनी अपनी बातें करते रहते हैं। आप लोग बताइए आप क्या सोचते हैं, और कुछ अच्छे तर्क हों तभी आप लोग बताइएगा, वरना आप देखिए कि उनके पास जो का तर्क पर तर्क करते रहते हैं, उनके पास भी उनके कुतर्क होते हैं, और वो पता नहीं कहाँ से अच्छे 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 पॉइंट लेके आते हैं। आप भी मतलब आप सोचिए कि दिमाग हो जाएगा आपका भी, आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। चलिए तो यही है, बताइए आप लोग कुछ, हम लोग मिलते रहेंगे, और किसी पर बात करनी हो तो और बताइएगा।